हलो दोस्तों आज मायनकिन पच्छी के बारे में बात करेंगे ये एक छोटा सा पच्छी है जो यादतर जो उष्ट कटिबंदी दच्छनपनीका में प्रजन करता है इसकी परजातियां कोलंबिया, वेनजूला, बोलिबिया और उत्तरी अर्जिंटिन्या तक फैली हुई है मायनकिन पच्छी का प्रमुक निवासस्तान जंगल, जहाणिया और बगानों में बहुतात मात्रा में देखने को मिल जाता है यह एक छोटा पच्छी होता है, इसकी लंबाई चार पॉइंट टू तक होती है नर्मायनकिन पच्छी में काला मुकूट, उपरी पीठ, पंक और पूँच होते है मादा मायनकिन पच्छी, जैतून, हरे रंकी होती है और बहुत देखने में बहुती सुनाईवी लगती है बैग्यानिक वर्गी करनर के तौर पर बात करें तो जगत जन्तु, संग कॉरोडेटा, वर्ग एप्स, गड़, पैस्रिफोर्मस, जीन्स, मैनकस मैनकन पच्छी की प्रजातियां ज्यादतर ब्रजील के जंगेवलों में, बहुत दयात मात्र में निवास करती है ये पच्छी भारत में नहीं पाये जाता है इन पच्छीयों का प्रमुक भोजन छोटे-छोटे कीड़े, अनाज की दाने होता है इस पच्छी का प्रजनन अंडे के माध्यम से होता है ये जाधतर पेडो पर गोशला बना कर अंडे देना परसंद करते है ये पच्छी अपना गोशला पेडो के खोंजलों और पेडो की डालियों पर बहुतियात मात्रा में बनाते हैं एक मादा मायनकिन चार से पांच अंडे देती है और अंडे सेने की जुम्मेदारी मादा की होती है ग्लोबल वार्मिंग की वज़े से बदलती हुई जलवायू और बहुतियात वात्रा में की जा रही हंटिंग और गर्मी की वज़े से जलाशियों का सूप जाना इन पच्छियों के जीवन में बहुत गहर असर कर रही है पेणों की कटाई की वज़े से इन पच्छियों के घोसलों में बहुतियात मात्रा में गिरावर देखने को मिली है गर्मियों के मौसम में इन पच्छियों को पानी पीने के लिए बहुत दूर तक पलायन करना पड़ता है जिसकी वज़े से ये पच्छी ग्रामीड इलाकों को शोड़ कर दूर पानी वाले इस्तानों पर पलायन करते हैं तो ये थी मैंगिन पच्छी के बारे में जानकारी अगर आप ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्माद